Hello everyone, welcome to Ceres Talks हम सभी के live में बहुत ससरे ऐसे events होते हैं जिनके कारण हम stress में आ जाता है अब ये stress में आने का कारण कुछ भी हो सकता है किसी दोस्से जगड़ा हो जाना हो सकता है किसी इन्सान का आपको negative बोल देना हो सकता है किसी exam में fail हो जाना हो सकता है कोई interview crack ना कर पाना हो सकता है अब ये events जब होते हैं तो ये हमें stress तो देते ही हैं साथ ही साथ हमारा काफी समय बरबात कर देते हैं हम इनी events को आ रहे हैं सोच-चोचके एक दिन, एक महीना हो सकता है एक साल खराब करते हैं अब जब ये time खराब हो जाता है तो हम उस समय कोई भी productive काम नहीं करते हैं जबकि हम कर सकते थे हम कुछ बेटर कर सकते थे लेकिन हम नहीं करते हैं विकाज हम stress में हैं तो आज के वीडियो में मैं बात करूँगा एक ऐसी technique की, एक ऐसे rule की जिसको अगर आप समझ जाते हैं आप किसी भी तरह के stress से 5 मिट के अंदर निकल सकते हैं और यह rule है क्या? यह rule है 5 by 5 rule 5 by 5 rule बोलता है अगर आपके life में कोई event हो रहा है जिससे आप stress out हो रहे हैं तो आप सोचिए कि क्या वो event आपको next 5 साल में affect करने वाला है या नहीं अगर उसका को impact आपके life में next 5 साल में नहीं होने वाला है तो उसको 5 मिट से जादा ना सोचें जनरली क्या होता है? हमारे जितने भी stressful situations होते हैं, events होते हैं maximum ऐसे होते हैं जिनका कोई impact नहीं पढ़ने वाला है हमारे 5 साल बात के life में बट फिर भी हम अपना बहुत सारा समय उनको सोचने में बरवात कर देते हैं कि किसी ने हमारे बार में बुरा क्यों बोला कि ये एक interview क्यों मुझसे crack नहीं हो पाया या मैंने exam में कम marks क्यों लाए मेरे दोस्ते क्यों जगड़ा हो गया ये सब चीजें भले ही आज बहुत important लग रही है लेकिन 5 साल के बाद सायधी इनसको आप याद भी रखेंगे आप खुद देख सकते हैं आपके life में बहुत सार ऐसे events होए होंगे जिसके कारण आप एक साल पर ले stress लेते थे एक साल बाद भी आपको stress वाले events याद नहीं है तो इसलिए 5 by 5 rule apply कीजिए जब भी कोई चीज ऐसी होती है जिससे आप stress ले रहे हैं तो बस ये सोचिए कि क्या ये event मेरे life को 5 साल बाद impact करने वाला है या नहीं अगर नहीं करने वाला है तो 5 मिट से जादा उसके बारे में नहीं सोचिए अगर आप इस तरह से सोचेंगे तो बहुत सारे situations ऐसे होंगे जो आप easily handle कर लेंगे बहुत सारे ऐसे events होंगे जिनसे आप बहुत जल्दी निकल जाएंगे और जो time आपका बरवाद हो रहा था negativity में सोचने में वो time आप किसी productive काम में लगाएंगे जिसके कारण आपको कुछ benefit होगा कोई चीज अचीज अचीव कर पाएंगे अगर आपको ये concept और ये rule पसंद आया है तो इस rule को apply कीजिए और इस वीडियो को जरूँ शेर कीजिए ताकि बाकी लोगों को भी पता लगे कि ऐसा एक rule है जिससे आप किसी भी stress से 5 मिनिट के अंदर निकल सकते हैं और वीडियो कर पसंद आया है वीडियो को like कीजिएगा शेर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरू कर दिएगा और जब तक नेक्स वीडियो नहीं आता है stay focused क्योंकि जो focused है वो ही life में बज़ अचीव करता है Thank you